हेलो दोस्तों, आज की वीडियो का टॉपिक है ब्लॉसम कोचर अरोमा मैजिक का brightening beauty pack. ये कंपनी ब्लॉसम कोचर उन्नीस सौ चौरानवे में बनाई गई थी। इसे बनाया था डॉक्टर ब्लॉसम कोचर ने और जो कि आज भी इसके चेयरपर्सन हैं। इनके प्रोडक्ट्स बहुत नेचुरल होते हैं और तेज़ केमिकल से फ्री होते हैं। तो चलिए जानते हैं इस प्रोडक्ट के बारे में। तो कंपनी ने लिखा है कि ये product it clarifies and brightens, skin को साफ़ करता है, क्लैरिटी लाता है, अनइवन टोन नहीं रहने देता, बिल्कुल इवन एक जैसी स्किन हो जाती है सारी। और साथ ही ये प्रोडक्ट सब skin types के लिए सूटेबल है, ऑयली स्किन हो या ड्राई स्किन हो, सब के लिए ये सूटेबल प्रोडक्ट है। कंपनी ने इसके बारे में कहा है कि I am hundred percent free of parabens. Parabens होते हैं प्रेजर्वेटिव जो कि शेल्फ लाइफ बढ़ाते हैं, लेकिन साथ ही ये कैंसर भी कॉज करते हैं। तो इस प्रोडक्ट में parabens नहीं है, साथ ही harsh chemicals नहीं है, alcohol नहीं है, artificial तेज़ कोई केमिकल बेस्ड फ्रेगरेंस या कलर नहीं है। और आगे है कि the natural goodness of kaolin and aloe vera hydrate and refine pores. अब aloe vera के बारे में तो क्या बात करनी, ये तो पचासों रेमेडीज़ में हम ऑलरेडी यूज़ करते हैं, कभी अकेले को यूज़ करते हैं, कभी कितनी सारी और चीज़ों के साथ, हमेशा बेस यही रहता है, तो इसके बारे में तो सभी अच्छे से जानते ही हैं। दूसरा आ गया kaolin क्ले। तो ये एक तरह की मुल्तानी मिट्टी के जैसी होती है। मुल्तानी मिट्टी जैसे स्किन को बहुत साफ़ करती है, तो ये उस एक्शन में मुल्तानी मिट्टी से भी आगे होती है। Extracts of apple, lemon, orange peel and natural fruit enzymes combine together to even out the skin tone and remove dead skin cells, erasing the effects of the environment. तो इसमें फ्रूट एक्सट्रैक्ट डले हुए हैं, apple का, lemon का, orange peel का, और इसके साथ ही फ्रूट्स की एंजाइम्स भी डली हुई हैं। तो ये सभी कुछ कॉम्बिनेशन में काम करता है, स्किन की टोनिंग करता है, टाइटनेस लाता है, dead skin cells को हटाता है, तो एक फ्रेशनेस, यूथफुलनेस आपकी स्किन को देता है। और अगर हम बात करें ये lemon की और orange peel की, तो इसे तो हम होम रेमेडीज़ में भी यूज़ करते हैं। orange peel को तो बहुत ही करते हैं, lemon कई बार थोड़ा सीधा यूज़ करना सेंसिटिव स्किन वालों के लिए थोड़ा इश्यू हो जाता है, लेकिन orange peel फिर भी इतना नहीं होता, माइल्ड ही होता है।
orange peel हमेशा ही इफ़ेक्टिव होता है स्किन को लाइटन करने में, टैनिंग को हटाने में। आप उसे सीधे से अकेले को होम रेमेडीज़ में भी यूज़ कर सकते हो, तब भी उसका इफ़ेक्ट बखूबी आता है। और यहाँ तक कि जो फेस वॉश भी orange peel के ऊपर बेस्ड होते हैं उनका भी इफ़ेक्ट आता है। हालांकि फेस वॉश आप जल्दी से धोकर चले जाते हो, लेकिन फिर भी उतने टाइम में भी orange peel की टेंडेंसी होती है टैनिंग को हटाने की। इसके आगे ये बात करते हैं जो इसमें essential oils हैं। My aromatherapy blend of mandarin, orange and neroli essential oils act directly on wrinkles, loss of firmness and dry skin conditions, thus delaying the signs of ageing. तो इसमें साथ ही essential oils हैं, mandarin का जो संतरा ही होता है एक तरह का, orange का और neroli का। तो mandarin और orange को तो हम जानते ही हैं कि इनमें विटामिन सी का कंटेंट ज़्यादा होता है। विटामिन सी स्किन की टाइटनिंग एंड टोनिंग के लिए इफ़ेक्टिव होता है और साथ ही टैनिंग पर तो विदाउट एनी डाउट इसका इफ़ेक्ट होता ही है। वो तो सभी मेरे ख्याल से यूज़ करके ट्राई करके देख चुके हैं। विटामिन सी आप ज़्यादा खाओगे भी तब भी आपको इफ़ेक्ट आएगा, स्किन पर लगाओगे भी तब भी आपको इफ़ेक्ट आएगा। उसके बाद है neroli essential oils. ये भी एक्ने ब्रेकआउट्स के लिए बहुत ही सूटेबल है, स्किन इरिटेशन के लिए बहुत ही सूटेबल है, एंटी माइक्रोबियल और एंटी फंगल इसकी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो ये तीनों ही तेल हर तरह से इनका एक्शन है स्किन के लिए। इसके साथ ही इसमें बीस वैक्स भी होती है जो कि स्किन के प्रोडक्ट्स में काफ़ी हद तक पाई जाती है अक्सर ही। और इसकी स्मेल बहुत ही सूदिंग माइल्ड सी स्मेल है, essential oils की स्मेल आती है। कोई पर्टिकुलर आप नहीं कह सकते कि इसके जैसी उसके जैसी, बस इतना है कि essential oils के जैसी स्मेल है और बहुत ही सूदिंग है। तो क्योंकि ये essential oils और स्किन के लिए बड़ी ही अच्छे वाली क्ले और फ्रूट extracts का रिच मिक्सचर है, तो इसलिए कंपनी ने इसे नाम दिया है brightening beauty pack. आपकी स्किन में एक चमक लेके आएगी, जान लेके आएगी। इसे आप एक लेयर में लगाकर, इवन लेयर में लगाकर छोड़ दें और 20 से 30 मिनट बाद इसे धो दें। और ये बिल्कुल इजी है यूज़ करने के लिए, क्योंकि ये बिल्कुल ड्राई आउट नहीं होता, बिल्कुल सूख नहीं जाता। और अगर वैसा हो जाता है तो उस सूरत में हमें दिक्कत होती है थोड़ा उतारने में, तो ये प्रोडक्ट वैसे नहीं होता, ईज़िली उतर जाता है क्योंकि ये बिल्कुल नहीं सूखता। और दूसरा कुछ चेहरे पर पीछे लगा नहीं रह जाता, जो अक्सर ही सूख जाने वाले प्रोडक्ट्स में होता है। और इसकी कॉस्ट है तीन सौ पचानवे रुपये, जिसमें आपको मिलेगा सौ ग्राम प्रोडक्ट और ये काफ़ी लास्ट कर जाता है।